टोंक में लगातार मिल रहे कोरोना पॉजिटिव मामलों में अब राहत की खबर आने लगी है। जिला रेड जोन में आने के बाद अब ऑरेंज जोन में आ चुका है। जिला कलेक्टर के के शर्मा और एसपी आदर्श सिंधु के साथ चिकित्सा विभाग दिन रात इस महामारी को कंट्रोल करने में जुटा है, जिसके चलते अब धीरे धीरे टोंक ग्रीन जोन की ओर बढ़ रहा है। जिले में 134 कोरोना पॉजिटिव में से 70 की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है। इनमें से इक्यावन की रिपोर्ट दो बार नेगेटिव आ चुकी है। 19 लोग पूरी तरह स्वस्थ होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं, जो फिलहाल होम आइसोलेशन में है।
प्रशासन की मेहनत अब रंग लाने लगी है। जहाँ टोंक जिला रेड जोन में आ रहा था, अब वो ऑरेंज में आ चुका है और धीरे धीरे अब ग्रीन की ओर अग्रसर होने लगा है। जिला कलेक्टर के के शर्मा ने बताया कि अब तक टोंक में 134 कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आ चुके हैं। वहीं राहत की बात यह है कि इसमें से 70 लोगों की रिपोर्ट जो पहले पॉजिटिव थी अब नेगेटिव हो चुकी है। वहीं इससे पूर्व में 19 लोग जो कोरोना पॉजिटिव थे वो नेगेटिव होकर डिस्चार्ज हो, हो चुके हैं। इसमें से इक्यावन लोगों की रिपोर्ट दो बार नेगेटिव आ चुकी है। वहीं दूसरी ओर अब तक टोंक ज़िले से तीन हज़ार उनसठ लोगों के जांच सैंपल भेजे जा चुके हैं, जिसमें से 2790 लोगों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। टोंक में फ़िलहाल आज शुक्रवार दोपहर तक 134 कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आए। वहीं दूसरी ओर एमपी की बॉर्डर तक जिला प्रशासन ने जो प्रवासी थे यहाँ के मजदूर, उनको भेजने का कार्य किया है। कल रात देर रात बस स्टैंड से कई बसें रवाना हुई, जिसमें से 308 लोगों को यहाँ भेजा गया है। टोंक से फिरोज उस्मानी, A1TV।